नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। मरते दम तक नहीं होगा कमर में दर्द, घुटनों का दर्द। दोस्तों, शुगर, मोटापा, कोलेस्ट्रोल और दिल की बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएंगी। बस आपने इस एक चीज का सेवन करना है और बीमारियां छूमंतर की तरह गायब हो जाएंगी। दोस्तों, आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा, नसों की गैस की समस्या दूर हो जाएगी, आपका पाचन मजबूत बन जाएगा, आपको किसी भी तरह के पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, यदि आपकी छाती में जमा कफ है तो उसको भी निकालने के लिए ये एक बहुत कारगर दवा है और आपके शरीर के निरोगी बनाने का काम करती है। दोस्तों, यदि आपको पित्त के दोष हैं या वात के दोष हैं, वात और पित्त को ये शांत करने का काम करेगा। वात और पित्त से जुड़े हर तरह के रोग का एक कारगर इलाज करेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस चीज की, जिस ayurvedic दवा की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों सौंठ। दोस्तों, सौंठ बहुत ही लाभकारी ayurvedic दवा है जिसके इस्तेमाल करके आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, सौंठ और अदरक एक ही होता है। जब अदरक सूख जाता है तो उसे सौंठ कहा जाता है। इसे कई प्रकार के नाम से जाना जाता है और बहुत सारी बीमारियों के लिए एक कारगर दवा है। बहुत सारी दवाइयों को बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, सौंठ के गुणों में यह कफ को कम करने का काम करता है, आपकी छाती से में जमा बलगम को निकालने का काम करता है, खाने को पचाने का काम करता है, यानी आपकी पाचन से जुड़ी अशुद्धियों को दूर करता है, आपके पाचन को मजबूत बनाता है, आपको पेट के रोगों से बचा कर रखता है। दोस्तों, पित्त के प्रकोप को कम करता है, पित्त को सही करने का काम करता है। दोस्तों, सभी तरह के वात दोषों का इलाज है और वात के दोष के कारण ही हमें कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, यानी किसी भी प्रकार के दर्द की जो समस्या होती है वो कहीं ना कहीं वात दोष के कारण ही होती है और ये उस दोष को ही खत्म कर देगा, यानी आपके उस दर्द की जड़ को ही खत्म कर देगा, उस जड़ का ही इलाज कर देगा, तो आपका दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा। और दूसरा काम करेगा आपका पाचन। दोस्तों, जब आपका पाचन मजबूत होगा तो जो आप खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा, आपके शरीर में किसी भी विटामिन और मिनरल की कमी नहीं होगी। और जब आपके शरीर में किसी विटामिन और मिनरल की कमी नहीं होगी तो आपको शुगर, मोटापा, कोलेस्ट्रोल और दिल की बीमारियों का तो कभी सामना ही नहीं करना पड़ेगा। इन सब बीमारियों से आप बचे रहेंगे। दोस्तों, जिस व्यक्ति में भूख न लगने जैसी समस्या है, यानी अपच की समस्या है, आप उसकी भी समस्या के इलाज के लिए सौंठ का प्रयोग कर सकते हैं। पेट फूलने जैसी समस्या में यदि आप सौंठ का सेवन करेंगे तो आपको तुरंत फायदा मिलेगा। शरीर में गैस बनने के कारण दर्द होने के समय भी यदि आप सौंठ का प्रयोग करते हैं तो यह एक रामबाण दवा की तरह काम करता है। जिस व्यक्ति में उल्टी, खट्टी डकार आना, जी मतली होना जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं, उन्हें भी इस सौंठ का सेवन करना चाहिए। यदि आपको पतले दस्त आते हैं, पेट में मरोड़ जैसी समस्याएं हैं, तो आपको सौंठ के चूर्ण को गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए। जिन लोगों में उल्टी होने की समस्या, आप किसी यार दोस्त से सुनते हैं कि उसको उल्टी हमेशा होती है, तब आप बोलिए कि सौंठ के चूर्ण को आंवले के चूर्ण के साथ मिलाकर लीजिए और उसकी ये समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों आपकी चाहे कफ की समस्या कितनी भी पुरानी से पुरानी हो, दोस्तों उसके लिए एक कारगर दवा की तरह काम करता है, आपकी उस समस्या का बिल्कुल जड़ से इलाज करता है। जिन भी मेरे भाइयों को जोड़ों का दर्द या किसी भी प्रकार के दर्द की समस्या है, वो इस सौंठ का सेवन कर सकते हैं। दिल की बीमारियों से बचने के लिए, cholesterol को सही करने के लिए, डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए सौंठ का आप सेवन कर सकते हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि आपने सौंठ का सेवन करना कैसे है। दोस्तों आप सौंठ को दूध के साथ उबाल कर ले सकते हैं या सौंठ का पाउडर बनाइए आप, और उस पाउडर के एक चम्मच को, छोटा चम्मच होता है ना जो चाय वाला चम्मच, उसके एक चम्मच को आप दूध के साथ या गुनगुने पानी के साथ सेवन कीजिए। वैसे आप गुनगुने पानी के साथ सेवन करेंगे तब आपको अधिक फायदा होगा और आपकी सभी तरह की समस्याएं दूर हो जाएंगी। दोस्तों आप इसका सेवन दिन में किसी भी समय कर सकते हैं, यानी खाने के एक घंटे के बाद आपने लेना और इसको खाने के आपने आधे घंटे तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है। आप इसका सेवन रात को सोते समय भी कर सकते हैं। दोस्तों आप सौंठ का सेवन कीजिए और अपने शरीर की बीमारियों का घर पर ही इलाज कर दीजिए और अपने शरीर को इन बीमारियों से बचा कर रखिए। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का आज से ही सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।